तो आज हम बनाएंगे लौकी और चना दाल की सब्ज़ी, जो बनने में बहुत इजी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने एक लौकी ली है, उसको अच्छे से काट कर मैंने इस तरीके से पीसेस में रेडी कर ली है। अब यहाँ पर मैंने चना दाल को रात भर भिगो कर रखा था, उसको धो लिया है। अब उसके अंदर एक कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा तेल, तेज़पत्ता, राई, जीरा और थोड़ा सा हींग और एक कटी हुई प्याज डाल के उसको मिक्स करें। उसके बाद हम उसके अंदर हरी मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के उसको मिक्स करें और उसके अंदर चना दाल और थोड़ा सा नमक डाल के इसको पाँच से छः मिनट तक ढककर उसको पकाएं। आप देख सकते हो चना दाल थोड़ी सी पकने आई है, उसको अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम उसके अंदर कटी हुई लौकी जो धोकर रखी है उसको हम डाल लेंगे और उसको ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच या छः मिनट के बाद इसके अंदर गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक और थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। उसको दो से तीन मिनट तक पकाएंगे और उसके अंदर कटा हुआ टमाटर डालेंगे और उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के हम उसको पाँच से छः मिनट या दस मिनट के लिए उसको अच्छे से पकाएंगे। बीच बीच में चेक करते रहिए, नहीं चिपक ना जाए। तो उसको ढककर हमें इस तरीके से पकाते रहना है और उसको छोड़ते जाना है। और फाइनली यहाँ चार से पाँच मिनट के बाद हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। तो धनिया डालकर इसे इंजॉय करें।